प्रिय दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारी दूसरी नई वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। इस वीडियो में मध्यम पुरुष की परिभाषा एवं उनके उदाहरण की जानकारी दी जा रही है। मध्यम पुरुष की परिभाषा। मध्यम पुरुष वह पुरुष होता है जिससे वक्ता बात कर रहा होता है। मध्यम पुरुष को श्रोता भी कह सकते हैं। हम इसे द्वितीय व्यक्ति भी बोलते हैं। वक्ता इससे सीधे बात करता है। श्रोता के बारे में बोले के लिए आप, तुम, तुमको, तुझे, तू आदि शब्द प्रयोग किए जाते हैं। अब हम आपको मध्यम पुरुष के उदाहरण की जानकारी आपको दे रहे हैं। जैसे मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, यह मध्यम पुरुष का उदाहरण है। इस वाक्य में वक्ता आप शब्द का प्रयोग कर रहा है। इस शब्द का प्रयोग करके वक्ता श्रोता को कुछ दिखाना चाह रहा है, इसलिए यह उदाहरण मध्यम पुरुष का उदाहरण है। तुम मुझे पसंद हो, जैसा कि आप इस वाक्य में देख सकते हैं, वक्ता तुम शब्द का प्रयोग करके श्रोता से बात कर रहा है। वह श्रोता को पसंद करता है एवं यही उसे बताना चाह रहा है। इस वाक्य में तुम प्रयोग में लिया गया है, अतः यह उदाहरण मध्यम पुरुष का उदाहरण है। अगला है, तुमको किसी दूसरी जगह जाना चाहिए। इस वाक्य में भी वक्ता ने तुम शब्द का प्रयोग किया है। इस शब्द से वक्ता श्रोता को किसी दूसरी जगह जाने के लिए कह रहा है। इस वाक्य में तुम शब्द का प्रयोग किया गया है जो कि श्रोता के लिए प्रयुक्त होता है। अतः यह उदाहरण यानी यह उदाहरण मध्यम पुरुष के अंतर्गत आएगा। यह उदाहरण मध्यम पुरुष का उदाहरण है। मध्यम पुरुष के अन्य उदाहरण की भी जानकारी दी जा रही है, जैसे जो मैंने तुझे कहा था वही करना है, तू बोलता है तो ठीक ही होगा, आप आज ठीक नहीं लग रहे हैं। इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ हमारी वीडियो समाप्त होती है। अगर हमारी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर जरूर करें।